दोस्तों नमस्ते, फिर से kundli reading में स्वागत है। ये फिर से रीडिंग है, शायद पांचवी रीडिंग है मेरी। तो अब ज़्यादा रीडिंग नहीं होगी, एक दो रीडिंग और ज़्यादा से ज़्यादा हो सकती है, हो भी होगी नहीं होगी गारंटी नहीं। तो अब रीडिंग करूँगा, कोशिश ज़रूर है, क्योंकि अभी दिन बचे हैं तो मैं बीस बीस इक्कीस तारीख तक का डेट लेके चलता हूँ, एक हफ्ते का टाइम है, तो शायद एक और एक या दो रीडिंग करने की कोशिश करूँगा। हालांकि ये रीडिंग वही पाँचवीं है। तो अब ये रीडिंग करने से पहले ये बोल दूँ कि जो जो रीडिंग अपनी करवाना चाहते हैं फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग पे और मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो फिर से यही बोलूँगा जी कि अपने डिटेल्स व्हाट्सएप पे ड्रॉप करिए, कॉल मत करिए। जो नंबर दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में उसमें व्हाट्सएप पे ड्रॉप कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है, मतलब अगर सिलेक्ट होती है तो फ्री रीडिंग आपको प्रोवाइड की जाएगी तीस अक्टूबर के बाद। तीस अक्टूबर के बाद आपकी पर्सनल रीडिंग, आपके दो सवालों के जवाब दिए जाएंगे। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब बात आती है जी कि मेरे पास ना कई सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं अभी कुछ दिनों से, और ख़ासकर यंग बच्चों के आ रहे हैं जी कि सर मेरी रिलेशनशिप हो रही है, मेरी रिलेशनशिप टूट रही है, सर मेरी शादी करवा दो, या मतलब मेरी शादी का क्या होगा, या ये वो, मेरे को सर मैं इससे प्यार करता हूँ या करती हूँ और वो मेरे पास वापस आएगा कि नहीं आएगा, क्या होगा। आ, अब इनको इन लोगों को मैं अब मेरी हमारी जो एज हो चुकी है उस एज में आ, वैसे तो प्यार जब भी होता है तो उस टाइम पे इंसान थोड़ा वॉलेटाइल हो ही जाता है, चाहे कोई भी एज हो। लेकिन अभी क्या है, आप लोग बहुत यंग हैं और आप लोगों को जब रिलेशनशिप में आप जाते हैं तो आप बहुत होल हार्टेडली जाते हैं, क्योंकि आपके जो हार्मोन्स लेवल हैं वो बहुत हाई होते हैं इस एज में और बहुत स्ट्रॉन्ग हार्मोन्स लेवल होते हैं, जो फीलिंग्स होती हैं वो बहुत हाईली हिट करती है इस पॉइंट ऑफ व्यू में। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा जी कि थोड़ा सा इन सब चीज़ों से अपने आप को डिस्टेंस करिए अगर आप इन सब चीज़ों में ज़्यादा इंडल्ज है तो। जी हाँ, रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लाइफ में पार्टनर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन अगर कहीं से कोई डिसअपॉइंटमेंट या कहीं से कोई सुख नहीं मिल पा रहा है तो ज़रूरी नहीं है जी कि वो वो सुख आपको उसी आदमी से मिलेगा या उसी लड़की से मिलेगी, आपको कहीं और से भी मिल सकता है। हाँ, ज़रूर टाइम लगेगा रिकूप करने का, लेकिन मिलेगा। एज कम है तो इन सब चीज़ों को लेके ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। प्लीज़ अपने अपने लाइफ को लेके थोड़ा सा फोकस करिए। और एक और चीज़ है, ये मैं लाइफ को लेके फोकस ऐसा भी मत करिए जी कि लाइफ को फोकस करिए, लाइफ में खुश रहने की कोशिश करिए, because hormone level बहुत हार्ड होते हैं, यहाँ स्ट्रांग होते हैं इस टाइम पे और बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है हार्मोन लेवल। तो पॉइंट ऑफ व्यू है जी कि चीज़ों को थोड़ा शांति से और अपनी लाइफ को थोड़ा सा इंजॉयमेंट में जाइए, किसी भी चीज़ को ज़्यादा हार्डली या ज़्यादा स्ट्रांगली मत फील करिए, क्योंकि ये आपको प्रॉब्लम देंगे, आपकी ग्रोथ में प्रॉब्लम देंगे।
आज जो प्यार के चक्कर में पागल हो रहे हो, पाँच साल बाद दस साल बाद क्या हो सकता है ये सोचने पे पड़ जाए कि उस टाइम पे अगर सीरियस हो गए होते और मस्ती कर ली होती कुछ और चीज़ों में, या तो मस्ती के लिए रो रहे होगे या तो अपनी एजुकेशन के लिए रो रहे होगे। इस टाइम पे मस्ती करो और या तो एजुकेशन पे फोकस करो, या दोनों करो, ठीक है। तो इस चीज़ को बोलूँगा, ज़्यादातर सबकी रीडिंग नहीं करता हूँ रिलेशनशिप को लेके, तो जिनकी अगर हुई तो हुई, नहीं हुई तो नहीं हुई। तो जिनको इन लोगों को कई सारे मैसेज आए तो सबको यही मेरी तरफ से एडवाइस रहेगी। तो अब ये जो कुंडली है ये फिर से चंद्र लगन की कुंडली है और ये कुंडली जो है ये है मुस्कान की। मुस्कान खुद परेशान है तो अब कहाँ से मुस्कान आएगी, है ना मुस्कान। तो मुस्कान ज़्यादा परेशान नहीं होना, अगर तुम मुस्कुराना छोड़ दोगी तो फिर दूसरों को क्या कौन हंसाएगा भाई, है ना। तो मुस्कान के दो सवाल है, एक तो वो सीए को रिलेटेड बात करना चाहती है, दूसरा उसको कह रही है उसको अपना उसकी जो फ्रेंड्स को लेके उसको प्रॉब्लम हो रही है, कोई कोई फ्रेंड्स वगैरह हैं जो उनके साथ उनका उसका बन नहीं रहा है कई महीनों से, ठीक है। तो मुस्कान पहले पहला सवाल जो है उसको साइड करके दूसरे सवाल पे फोकस करते हैं। पहले सवाल दूसरा सवाल यह है कि फ्रेंड्स के साथ प्रॉब्लम आ रही है, वो केतु की वजह से आ रही थी मुस्कान, क्योंकि केतु आपकी अभी आपकी महादशा जो है वीनस की चल रही है, उसमें बुध की महादशा चल रही है और केतु की आपकी अंतरदशा प्रत्यंतर दशा चल रही है जो सितंबर महीने तक थी, जो कि अब कट चुकी है, अब शुक्र की प्रत्यंतर चल रही है, तो अब थोड़ा सिचुएशन बेटर होगा। सत्ताईस सितंबर तक थी, उसके बाद से हो सकता है सिचुएशन बेटर हो या एक दो महीने में बेटर होगा, ठीक है। लेकिन एक चीज़ बता देता हूँ मुस्कान, चौथे घर में केतु बैठा है तो कहीं से भी आप जहाँ से सुख लेने की कोशिश करेंगी, जहाँ से भी दोस्ती से अगर आपको कन्वीनियंस मिल रहा है, कुछ भी मिलेगा मिलेगा तो वहाँ से आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, मदर के हाउस से भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अभी एक वीडियो मैंने पहले भी बनाई है, उसमें भी केतु चौथे घर में बैठा हुआ था, तो आपका भी वही लगन है, वही कुंडली, वही वहीं पे केतु बैठा हुआ है। लेकिन आपके केतु के साथ एक और, आपके केतु के साथ एक चीज़ अच्छी ये है जी कि अभी आपकी महादशा शुक्र की चल रही है। अगर शुक्र देखा जाए तो आपके कुंडली में कहाँ बैठा है शुक्र, दिखाई नहीं दे रहा, अच्छा यहाँ बैठा, भाग्य स्थान में बैठा है। तो शुक्र आपके भाग्य स्थान में बैठा है, तो ये आपके टाइम पीरियड बहुत अच्छा है। अपने करियर को लेके फोकस करिए। आपके शुक्र में बुध की अंतरदशा चल रही है, बुध भी भाग्य स्थान में बैठा हुआ है। तो जो आपने दूसरा सवाल पूछा है सीए को लेके, क्या होता है मुस्कान, कभी-कभी भगवान ना अपनी चीज़ें चलाता है। हो सकता है आप अपने करियर में इतना फोकस कर रही हो या अपने करियर में ग्रोथ ले रही हो, और आप जिनको अपना फ्रेंड समझ रही हैं वो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम देने की कोशिश कर रहे हो या आपके साथ आपसे जलस कर रहे हो। तो इस कारण हो सकता है जी कि भगवान उनको आपको ना आपसे दूर कर रहा है, क्योंकि आपका अभी शुक्र में बुध की महा अंतर्दशा चल रही है तो दो हज़ार छब्बीस तक चलेगी। तो अगर सीए कंप्लीट करना है तो इस पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत अच्छा समय है, कोशिश पूरी करिए, क्लियर हो जाएगा। क्योंकि आपके घर में देखो तो थर्ड हाउस का ओनर है मरकरी, ठीक है, छः नंबर लिखा है और बारहवें घर का ओनर है मरकरी, मतलब आपके बाहर, अगर आप बाहर बर्थ प्लेस से बाहर स्टडी कर रही हो तो भी अच्छा, और आप जितनी मेहनत करोगे उतना ग्रोथ मिलेगा, क्योंकि तीसरे घर में गुरु खुद बैठे हुए हैं और गुरु आपके भाग्य के मालिक होकर तीसरे घर में बैठे हैं। तो आप जितना मेहनत करोगी मुस्कान, उतना आपको बेनिफिट मिलेगा। अभी टाइम मेहनत के लिए है, फ़न करना ज़रूर, फ़न मतलब सांप वाला फ़न नहीं, मतलब इंजॉय वाला फ़न, ठीक है। तो इंजॉय करना, जितना हो सके इंजॉय करो, लेकिन एजुकेशन पे फोकस करो अभी, क्योंकि सीए आपका क्लियर तभी होगा, क्योंकि शुक्र की महादशा है अभी। शुक्र आपके लगन में नहीं है, आयुष का मालिक है, और अगर आप देखोगी तो चौथे घर का मालिक है, तो कहीं ना कहीं कन्वीनियंस का मालिक भी भाग्य स्थान में बैठा है, तो कन्वीनियंस जरूर मिलेगा, लेकिन केतु यहाँ पे कन्वीनियंस मिलके भी सुख नहीं मिलेगा, मदर से भी कहीं सुख नहीं मिलेगा, तो कहीं ना कहीं ये डिनोट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मेहनत करने का भी टाइम है। शुक्र यहाँ पे आए तभी देगा और तभी कन्वीनियंस। अभी शुक्र की अंतर महादशा चले तो शुक्र एजुकेशन में मैथमेटिक्स से रिलेट नहीं करता है, तो मरकरी जरूर रिलेट करता है और थर्ड हाउस का ओनर है, तो अभी टाइम पीरियड बहुत स्ट्रांग है। शुक्र के बाद जब सूर्य आएगा, जो 2026 के बाद आएगा, वो अगर आप देखोगे तो सेकंड हाउस को डिनोट करता है, अथॉरिटी को डिनोट करता है, लेकिन तब तक आप सीए मेरे हिसाब से क्लियर कर लोगे या लास्ट स्टेज पे होगी। सूर्य के टाइम पे भी अच्छा पीरियड रहेगा, लेकिन इस टाइम पे 26 पे आपको फोकस करना पड़ेगा मुस्कान। अभी आप 18 ईयर्स हैं, 18 प्लस हैं, तो कोशिश करिए कि जब तक आप अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करें तब तक आप अपना सीए कंप्लीट कर लें, तो आपका क्लियर होने के चांस है। लेकिन मेहनत बहुत करनी पड़ेगी क्योंकि शुक्र की महादशा चल रही है। शुक्र की महादशा होने के कारण यहाँ पे कन्वीनियंस और दोस्ती, प्यार, मोहब्बत, इन सब चीज़ों में इंसान पड़ चुका है और उसको अब इन सब चीज़ों में ज़्यादा मज़ा आ रहा है, लेकिन ये मज़ा कुछ पीरियड के लिए है। फोकस करो, हाँ इसमें ज़रूर इंजॉय करो, जितना हो सके उतना इंजॉय करो, लेकिन अपने करियर को फोकस करते हुए कहीं ना कहीं ये डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा शुक्र कन्वीनियंस में और सुख, सुख और बॉयफ्रेंड्स एंड रिलेशनशिप और फ्रेंड्स रिलेशनशिप में पड़ोगी तो कहीं ना कहीं भाग्य में उससे ज़रूर बेनिफिट मिलेगा, वो उन सब चीज़ों में बेनिफिट मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं अपने फोकस को लूज़ करोगे। शायद इसलिए ही भगवान ने आपको यहाँ पे डिस्टेंस कर दिया है कुछ दोस्तों से, लेकिन वो भी रिकवर हो जाएगा जब केतु आएगा। और ये याद रखना, केतु की जब भी अंतर्दशा महादशा आएगी तो आपको थोड़ा ना थोड़ा कन्वीनियंस और आइसोलेशन में डालेगी, परेशान करेगी आपको, थोड़ा अपने सुखों में और मदरली नेचर, आपके मदर के लव में कहीं ना कहीं कमी दिखेगी, ठीक है। ओके मुस्कान।